Hello friend, आज हम इस वीडियो में देखेंगे क्लास टेंथ मैथ्स के वो सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो आपके सेकेंड टर्मिनल एग्जाम जो 27 सितंबर को होने वाला है, उसमें सभी प्रश्न यही प्रश्न से पूछेगा। तो आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग इस वीडियो को एंड तो जरूर देखिएगा, बिना एक भी प्रश्न को मिस किए, यह क्योंकि यह मेरा हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि यही सब प्रश्न आपके सेकेंड टर्म एग्जाम में पूछा जाएगा। तो आइए हमें सभी प्रश्न को एक एक करके देख लेते हैं। इसमें हमारा पहला प्रश्न है टेन पाई बाई टू का मान होगा। इसमें हमें बताना है कि टेन पाई बाई टू का मान क्या होगा। तो हम जानते हैं कि त्रिकोणमिति में पाई का मान हम लोग 180 रखते हैं। या आप लोग इसको याद कर लीजिएगा कि त्रिकोणमिति में पाई की जगह पर हम लोग 180 रखते हैं। तो यहाँ पर है पाई यानी 180 और नीचे है टू एंड डिवाइड में है टू, इसको कट करेंगे तो यह हो जाएगा 90 डिग्री। यानी हमें बताना है कि टेन नब्बे डिग्री का मान क्या हो जाएगा। तो टेन नब्बे डिग्री का मान क्या होता है, वह होता है अपरिभाषित। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा, अपरिभाषित। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि रूट टू कॉस थीटा बराबर वन हो तो थीटा का मान होगा। हमें बताना है कि रूट टू कॉस थीटा बराबर एक हो तो थीटा का मान क्या होगा। यहाँ पर दिया हुआ है root two cos theta is equal to one दिया हुआ है। हमें बताना है कि थीटा का मान क्या होगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कॉस थीटा और यहाँ पर है रूट टू, रूट टू को इक्वल उस पर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में, क्योंकि यह कॉस के साथ किस चीज़ में है, गुना में है। जो गुना में रहता है वह डिवाइड में चला जाता है। तो यह हो गया कॉस थीटा बराबर वन अपॉन रूट टू। तो कॉस कितना का मान होता है वन अपॉन रूट टू, यह होता है पैंतालीस डिग्री का मान। यानी ये थीटा का मान कितना हो जाएगा, थीटा का मान हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। यानी इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या। फ्रेंड आपको इसमें बताना है कि इन चारों संख्या में से वह कौन सी संख्या है जो अभाज्य संख्या है। तो आइए हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि अभाज्य संख्या किसको कहते हैं। अभाज्य संख्या वैसी संख्या को कहते हैं जो एक से कटे और स्वयं यानी खुद से कटे, तो वैसी संख्या को क्या कहते हैं हम लोग, अभाज्य संख्या कहते हैं। तो इसमें हम देखेंगे वह कौन सी संख्या है जो एक से कट रहा है और खुद से कट रहा है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ऑप्शन सी में है ग्यारह। ग्यारह किस चीज़ से कट रहा है, वह एक से कट रहा है और एक ग्यारह से कट रहा है। यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी ग्यारह। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, एक द्विघात बहुपद के मूलों के योगफल तथा गुणनफल क्रमशः दो तथा माइनस पंद्रह है तो द्विघात बहुपद होगा। यहाँ पर दे दिया है दो है वह मूलों का योगफल है और यहाँ पर माइनस पंद्रह है वह मूलों का गुणनफल है। तो हमें बताना है कि द्विघात बहुपद क्या होगा। तो हम जानते हैं कि द्विघात बहुपद के दो शून्यक होता है, एक को मानते हैं अल्फा और एक को मानते हैं बीटा। और यहाँ पर दिया है मूलों का योगफल, यानी मूलों का योगफल यानी इन दोनों को जोड़ देंगे तो यह दे दिया है कितना, दो दे दिया है। और उसी तरह यहाँ पर दिया है मूलों का गुणनफल, यानी एक मूल को मानते हैं अल्फा और एक मूल को मानते हैं बीटा, इन दोनों को गुणा करने पर कितना दे दिया है, इसका मान दे दिया है माइनस पंद्रह। तो यहाँ पर माइनस पंद्रह जो दिया है उसको लिख लिए। अब हमें बताना है कि द्विघात बहुपद क्या होगा। तो द्विघात बहुपद निकालने का सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है x square minus alpha plus beta Into x plus alpha into beta, यह हमारा सूत्र होता है। अगर ऑप्शन में यहाँ पर एक्स लिखा रहेगा तो यहाँ पर हम एक्स लिखेंगे, अगर ऑप्शन वाई रहेगा तो यहाँ पर हम वाई लिखेंगे या एक्स की जगह पर। तो यहाँ पुट करते हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर तो लिखते हैं एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर है माइनस तो माइनस है, यहाँ पर है अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का मान दे दिया है, दो दे दिया है तो यहाँ पर दो लिख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक्स तो एक्स लिख देते हैं, यहाँ पर है प्लस तो प्लस है, फिर यहाँ पर है alpha into beta, alpha into beta का मान कितना दिया है, माइनस पंद्रह दिया है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं माइनस पंद्रह, और यहाँ पर दो साइन एक साथ आ रहा है तो इसको हम ब्रैकेट में घेर देते हैं। तो इसको आगे सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर है माइनस ये हो जाएगा टू एक्स, और यहाँ पर क्या हो जाएगा प्लस माइनस हो जाएगा माइनस पंद्रह, यही हो जाएगा हमारा करेक्ट ऑप्शन। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है करेक्ट ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा D, D x square minus two x minus पाँच। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, द्विघात समीकरण नौ एक्स स्क्वायर माइनस के एक्स प्लस इक्यासी बराबर जीरो के मूल समान होंगे यदि के का मान होगा। यहाँ पर हमें द्विघात समीकरण दिया गया है, हमें बताना है कि के के किस मान के लिए इस द्विघात समीकरण का मूल यानी मूल को आप शून्य कह सकते हैं, यानी मूल समान होगा। तो किसी भी द्विघात समीकरण का मूल कब समान होता है, जब d का मान कितना आता है, जीरो आता है। तो d हमारा क्या होता है, d हमारा होता है विवेचक या विभेदकर, आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। तो d का हमारा सूत्र क्या होता है, d का सूत्र होता है p square minus four A C, और यहाँ पर इक्वल टू इक्वल और जीरो है तो जीरो, ये हो गया हमारा विभेदकर का सूत्र, आप लोग इसको याद कर लीजिएगा या विवेचक। तो यहाँ पर हम पुट करते हैं, यहाँ पर है बी का स्क्वायर, तो बी कौन होता है हमारा, जो सिर्फ एक्स वाला होता है वह होता है बी, यानी यह हो गया हमारा बी का वैल्यू। बी कितना है, माइनस के है, तो लिखते हैं माइनस है, और यहाँ पर स्क्वायर तो स्क्वायर लिख देते हैं। उसके बाद है माइनस तो माइनस, उसके बाद है फोर, बीच में छिपा हुआ इन टू और है ए। ए कौन होता है, एक्स स्क्वायर के जो गुणांक होता है, एक्स स्क्वायर के गुणांक कितना है, नाइन है, तो यहाँ पर हम ठीक है नाइन है। उसके बाद गुना है तो गुना, और फिर सी, सी का मान कौन होता है, बिना एक्स वाला होता है, बिना एक्स वाला है इक्यासी, तो इक्यासी लिख देंगे इज इक्वल टू जीरो. तो इसको हम सॉल्व करेंगे, यहाँ पर स्क्वायर है, माइनस पे भी स्क्वायर है और के पर भी स्क्वायर है, यानी माइनस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस तो प्लस नहीं लिखेंगे, और के का स्क्वायर कितना हो जाएगा, के का स्क्वायर हो जाएगा के स्क्वायर, और यहाँ पर है माइनस तो माइनस है, और इन सभी को गुना करेंगे तो यह हो जाएगा कितना हो जाएगा उनतीस सौ सोलह हो जाएगा। उधर है इक्वल टू जीरो तो लिख देंगे जीरो, और यहाँ पर k square is equal to equal उस पर जाएगा तो यह हो जाएगा प्लस में कितना हो जाएगा उनतीस सौ सोलह, और जब स्क्वायर हटेगा तो इस पर क्या हो जाएगा, ये इस पर चढ़ जाएगा और रूट, इस पर रूट कर देंगे, यह कितना हो गया उनतीस सौ सोलह, क्योंकि स्क्वायर जब इक्वल उस पर जाता है तो रूट हो जाता है। तो हम इसका वर्गमूल यानी रूट निकालेंगे तो यह कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा चौवन। तो चौवन कभी होता है, एक प्लस में होता है एक माइनस में होता है, कभी भी हम रूट निकालते हैं तो एक प्लस में आता है एक माइनस में आता है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन डी चौवन, प्लस माइनस चौवन।
तो उम्मीद करता हूँ आपको यह समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है थ्री माइनस रूट थ्री है। हमें बताना है कि थ्री माइनस रूट थ्री कौन सी संख्या है। तो हम जानते हैं कि किसी भी संख्या में अगर रूट आ जाता है तो कौन सी संख्या होता है, वह होता है हमारा अपरिमेय संख्या। किसी भी संख्या में अगर रूट आ जाता है तो वह होता है अपरिमेय संख्या। लेकिन कब, जब रूट के अंदर का जब वर्गमूल नहीं निकलता है तब होता है वो अपरिमेय संख्या। तो यहाँ पर रूट में तीन है तो तीन का तो वर्गमूल नहीं निकलेगा, यानी यह कौन सा संख्या हो जाएगा, यह हो जाएगा अपरिमेय संख्या। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी अपरिमेय संख्या। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि युग्मपद समीकरण निकाय का अनगिनत हल हो तो समीकरण निकाय का आलेख होगा। हमें बताना है कि वैसी समीकरण युग्म में जिसका हल अनेक अनगिनत यानी अनेक हो तो समीकरण निकाय का आलेख यानी ग्राफ कैसा होगा। तो हम जानते हैं कि जो संपाती ग्राफ होता है उसका अनगिनत हल होता है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी संपाती। और आप लोग साथ में याद कर लीजिएगा कि प्रतिच्छेदी रेखा का एक हल होता है या उसको हम लोग कहते हैं अद्वितीय हल। समांतर रेखा का कोई हल नहीं होता है, आप लोग इसको भी याद कर लीजिएगा। और संपाती क्या होता है, वह अनगिनत यानी अनेक हल होता है। तो आइए अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस आठ बराबर जीरो के मूलों की प्रकृति होगी। हमें बताना है कि यह द्विघात समीकरण दिया गया है, इसका जो मूल आएगा वह दोनों मूल क्या होगा, दोनों मूल बराबर होगा या दोनों मूल असमान होगा या उसका कोई मूल ही नहीं होगा, यही हमें बताना है, यानी उसका प्रकृति बताना है। तो किसी भी द्विघात समीकरण की प्रकृति को बताने के लिए हम सबसे पहले डी का मान निकालते हैं। डी क्या होता है हमारा विवेचक या विवेचकर कहते हैं डी को। आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। डी किसको कहते हैं, विवेचक को कहते हैं। इसका सूत्र क्या होता है, इसका सूत्र होता है B square minus four A C. यहाँ पर हम सभी के मान को रखते हैं। यहाँ पर है बी का स्क्वायर, तो बी कौन होता है, जो एक्स के गुना में होता है। एक्स यहाँ पर है, इसके गुना में कितना है, माइनस पाँच है। यह होता है बी का मान। तो बी कितना है, माइनस पाँच है, और इस पर है स्क्वायर, तो यहाँ पर लिख देंगे स्क्वायर। उसके बाद है माइनस तो माइनस, उसके बाद है फोर और बीच में छिपा हुआ है इंटू, और यहाँ पर ए। ए कौन होता है, जो एक्स स्क्वायर के गुना में होता है। तो एक्स स्क्वायर के गुना में तो कुछ दिख ही नहीं रहा है, यानी इसका मतलब कितना है, वन छिपा हुआ है, यानी ए का मान कितना है, वन है। और सी का मान कितना दिया हुआ है, सी जो बिना एक्स वाला होता है वह होता है सी, बिना एक्स वाला है आठ, तो यहाँ पर आठ लिख देते हैं। और यहाँ पर पाँच के स्क्वायर करते हैं तो यह हो जाएगा पच्चीस से, और माइनस का भी स्क्वायर करते हैं तो हो जाएगा प्लस से, यानी प्लस पच्चीस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर माइनस है और इसको गुना करते हैं, यह कितना हो जाएगा, आठ चौका बत्तीस से। तो अगर हम इसको माइनस करते हैं, एक है प्लस में और एक है माइनस में, तो इसको माइनस करेंगे तो यह कितना आएगा, माइनस सात आएगा। यानी डी का मान किसमें आ गया, डी का मान आ गया माइनस में, तो इसका कोई भी वास्तविक मूल्य नहीं होगा। यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी इसका कोई वास्तविक मूल्य नहीं होगा। तो आप लोग याद कर लीजिएगा कि अगर डी का मान जब जीरो आएगा तो मूल्य क्या होगा, समान होगा, आप इसको याद कर लीजिएगा। अगर डी का मान प्लस में कुछ भी आए तो वह होगा असमान हल होगा, लेकिन हल होगा लेकिन असमान हल होगा। आप लोग इसको भी याद कर लीजिएगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, एक घात वाले बहुपद कहलाता है। हमें बताना है कि एक घात वाले बहुपद को क्या कहा जाता है। तो आप लोग याद कर लीजिएगा, इसको एक घात वाले बहुपद को कहा जाता है रैखिक बहुपद। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा, रैखिक बहुपद। और यह भी याद कर लीजिएगा कि द्विघात वाले बहुपद को कहा जाता है द्विघात बहुपद, त्रिघात वाले बहुपद को कहा जाता है त्रिघात बहुपद। आप लोग इसको भी याद कर लीजिएगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, बिंदु माइनस तीन कॉमा माइनस पाँच किस चतुर्थांश में स्थित है। हमें बताना है कि यह जो बिंदु दिया गया है वह कौन से चतुर्थांश में स्थित है। तो आइए हम इसको समझते हैं। तो यह हो गया हमारा एक्स अक्ष है और यह हो गया हमारा वाई अक्ष है। अगर संख्या इसमें आएगा तो यह होगा प्रथम चतुर्थांश है, और संख्या इसमें आएगा तो यह होगा द्वितीय चतुर्थांश है, अगर संख्या इसमें आएगा तो यह होगा तृतीय चतुर्थांश है, अगर संख्या इसमें आएगा तो यह होगा चतुर्थ चतुर्थांश है। तो पहले चतुर्थांश में दोनों संख्या प्लस में होता है और द्वितीय चतुर्थांश में पहला माइनस में होता है, दूसरा प्लस में होता है, और तृतीय में होता है दोनों संख्या माइनस में होता है, और चतुर्थ में होता है पहला प्लस है और दूसरा माइनस है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों संख्या किस चीज़ में है, माइनस में है, यानी यह इसमें पड़ रहा है। यह कौन सा चतुर्थांश है, यह तृतीय चतुर्थांश है। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा, तृतीय चतुर्थांश से। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, ए पी दो सात बारह का दसवां पद होगा। हमें बताना है कि यह ए पी दिया हुआ है, इसका दसवां पद क्या होगा। तो दसवां पद को हम कैसे लिखते हैं, यहाँ पर ए लिख देंगे और यहाँ पर बोल रहा है दसवां पद, इसके नीचे हम दस लगा देंगे। अगर बारहवां पद बोलेगा ए लिख देंगे, उसके नीचे बारह लगा देंगे, इसी तरह लिखा जाता है। और पचासवां पद बोलेगा तो ए लिख देंगे, पचास लगा देंगे, इसी तरह लिखा जाता है पद। तो यहाँ पर हो गया दसवां पद। तो दसवां पद कैसे ज्ञात करेंगे, तो यहाँ पर दसवां पद ज्ञात करने के लिए ए लिख देंगे और प्लस से नाइन डी लिख देंगे। यहाँ पर हमें एक क्या होता है, ए होता है हमारा पहला पद। पहला पद कौन होता है, जो पहले आता है वह होता है पहला पद। पहले कौन आया है, दो आया है तो दो लिख देते हैं प्लस से, यहाँ पर है नौ तो नौ लिख देंगे और यहाँ पर इंटू और यहाँ पर है डी। तो डी कौन होता है, डी होता है दो पदों के बीच का अंतर, यानी यहाँ पर दूसरे पद में से पहले पद को घटा देंगे तो यह हो जाएगा डी का मान। तो डी का मान कितना आ जाएगा, डी इज इक्वल टू दूसरा पद है सात है, उसमें से पहला पद घटा देंगे, पहला पद है दो, इन दोनों को माइनस करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, यानी डी का मान कितना हो गया, पाँच। इसको करते हैं, यहाँ पर हो गया दो, अब प्लस इसको गुना करते हैं तो यह कितना हो जाएगा, नौ पचे पैंतालीस से यह कितना हो जाएगा, जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा सैंतालीस, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी सैंतालीस से। आपको क्वेश्चन में कोई भी पद बोले तो आपको कहाँ पे चेंज करना है, यहाँ पर चेंज करना है, सिर्फ ये तो लिखेंगे और डी भी लिखेंगे, यहाँ पर हम सिर्फ चेंज कर देंगे, यहाँ पर हम सिर्फ चेंज कर देंगे। क्या चेंज कर देंगे, अगर ग्यारह पूछ ग्यारहवा पद पूछे पूछेगा तो वहाँ पर दस लिख देंगे, और पचासवां पद पूछेगा तो वहाँ पर उनचास लिख देंगे, बस यहाँ पर हम सिर्फ चेंज करेंगे।
ठीक है, तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें हमारा अगला प्रश्न है, सभी समबाहु त्रिभुज होते हैं। हमें बताना है कि सभी समबाहु त्रिभुज क्या होते हैं। तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा कि सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं। इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा समरूप। आप लोग इसको याद कर लीजिएगा। आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, एक सिक्के को उछालने पर पट आने की प्रायिकता होगी। हम बताना है कि यदि हम एक सिक्का को उछालते हैं तो पट आने की प्रायिकता क्या होगी। तो हम जानते हैं कि यदि हम एक सिक्का को उछालते हैं या तो चिट आएगा या तो पट आएगा, दोनों में से कोई एक आएगा। तो हमें निकालना है पट आने की प्रायिकता का निकालना है। तो पट कितना बार आ रहा है, पट या तो एक ही बार आएगा तो एक लिख देंगे, अपॉन है। अगर हम सिक्के को उछालते हैं तो क्या क्या आ सकता था, एक चीट भी आ सकता था या पट भी आ सकता है, यानी जितना संभावना होगा उसको हम नीचे लिख देंगे। यानी क्या क्या संभावना था आने का, एक चीट भी आ सकता था, एक पट भी आ सकता था, यानी दो संभावना था तो हम नीचे लिख देंगे दो, यानी वन अपॉइंट टू हो गया पट आने की प्रायिकता। अगर चिट भी आने का प्रायिकता पूछता तो इतना ही हो जाता वन अपॉइंट टू। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option A one upon two. इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, एक त्रिभुज के शीर्ष से चार कोमा माइनस नौ, पाँच कोमा सात और तीन कोमा पाँच है, इसके केंद्रक के निर्देशांक होंगे। हमें बताना है कि यह सभी त्रिभुज का शीर्ष दिया गया है तो इस त्रिभुज के केंद्रक यानी सेंटर का निर्देशांक क्या होगा। तो हम जानते हैं कि त्रिभुज के केंद्रक किस सूत्र से निकलता है, उसका सूत्र होता है एक्स इज इक्वल टू, यहाँ पर होता है x one plus x two plus x three upon में होता है थ्री। उसी तरह वाई का सूत्र क्या होता है, वाई का सूत्र होता है y is equal to y one plus y two और plus y three upon three. इसमें हम पुट करेंगे तो एक्स वन का मान रखना है, एक्स टू का मान रखना है, एक्स थ्री का मान रखना है। तो एक्स वन का मान कौन होगा, एक्स टू का मान होगा, एक्स थ्री का कौन मान होगा। किसी भी निर्देशांक का पहला होता है वह एक्स का मान होता है, यानी इसमें एक्स वन का मान यह है चार है और एक्स टू का मान कितना है पाँच है और एक्स थ्री का मान कितना है तीन है, क्योंकि पहला जो होता है वह एक्स का मान होता है, यानी चार है प्लस यहाँ पर है पाँच प्लस और यहाँ पर है तीन, अपॉन में कर देंगे तीन, यहाँ पर कॉमा लिख देंगे और फिर इसको निकालेंगे, यानी y one plus y two plus y three. तो वाई का मान कौन होता है जो दूसरे नंबर पर आता है, यानी माइनस नौ है तो लिखते हैं माइनस नौ plus y two, y two कितना है सात है तो सात plus y three, y three कौन होता है लास्ट वाला होता है यानी पाँच, अपॉन में हो जाएगा थ्री। तो इसको सॉल्व करेंगे, यानी यह तीनों को जोड़ना है, यानी पाँच चार नौ तीन बारह, ऊपर जोड़ेंगे तो बारह आएगा और नीचे है तीन, यानी बारह को तीन से काटेंगे तो क्या आ जाएगा, यह हो जाएगा चार है। उसी तरह इसको करेंगे, इधर है माइनस नौ और यहाँ पर है प्लस सात प्लस पाँच, यानी सात और पाँच जोड़ेंगे तो बारह आएगा और बारह में से माइनस नौ करेंगे तो ये हो जाएगा तीन, तो ऊपर बचा तीन और नीचे भी बचा तीन, यानी तीन को तीन से काट देंगे तो यह कितना बार में कट जाएगा, यह कट जाएगा एक बार में। यानी निर्देशांक क्या होगा केंद्रक का, चार कॉमा एक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा चार कॉमा एक के। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है बिंदु दो कॉमा थ्री की दूरी मूल बिंदु से होगी। हमें बताना है कि यह बिंदु जो दिया गया है दो कॉमा थ्री उसकी दूरी क्या होगी मूल बिंदु से। तो मूल बिंदु की दूरी का सूत्र क्या होता है, यह होता है root under x square plus y square, यही होता है मूल बिंदु से दूरी का सूत्र। आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर हम सभी का मान रखते हैं तो रूट है तो रूट, रूट लिख देते हैं। यहाँ पर एक्स का स्क्वायर, तो एक्स कौन होता है, जो पहले आता है वह होता है एक्स, यानी यहाँ पर दो का स्क्वायर प्लस यहाँ पर वाई का स्क्वायर, तो वाई कौन होता है, जो दूसरे नंबर पर आता है वह होता है वाई का मान, यानी यहाँ पर थ्री तो थ्री का स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करेंगे रूट अंडर, यहाँ पर दो का स्क्वायर हो जाएगा चार है प्लस तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, और यहाँ पर दोनों को बोल रहा है जोड़ने के लिए तो इसको जोड़ेंगे तो ये कितना होगा नौ चार तेरह, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी तेरह। तो आइए हम इसी के साथ अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है nine sec square A minus nine tan square A का मान होगा। हमें बताना है कि इसका मान क्या होगा। तो यहाँ पर जो दिया है उसको सबसे पहले लिख लेते हैं नाइन ए, यहाँ पर दिया हुआ है सेक स्क्वायर ए माइनस में दिया हुआ है नाइन टेन स्क्वायर ए, तो जो दिया हुआ है उसको हमने यहाँ पर लिख लिया। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसमें भी नाइन है और इसमें भी नाइन है, तो यहाँ से हम नाइन कॉमन ले लेते हैं क्योंकि ये दोनों में है। तो यहाँ पर कितना बच जाएगा, यह बच जाएगा सिर्फ सेक स्क्वायर ए, तो यहाँ पर हम सेक स्क्वायर ए लिख देते हैं, और यहाँ पर माइनस तो माइनस, यहाँ से हम नाइन तो कॉमन ले लिया है, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ बच रहा है ten, and tan square A बच रहा है, तो यहाँ पर टेन स्क्वायर ए लिख दिए। यहाँ पर नाइन तो नाइन है, और ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट का मतलब होता है गुना, तो यहाँ पर लिख दिए गुना, और यहाँ पर दिया हुआ है sec square A minus tan square A, तो हम जानते हैं कि यह हमारा फॉर्मूला होता है sec square A minus tan square A का मान कितना होता है, वन होता है, तो वन लिख देते हैं। इसको आप लोग याद रख लीजिएगा कि आप नौ में एक से गुना करेंगे तो यह हो जाएगा नौ एकम नौ, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी नौ। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, यानी हमें बताना है कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा कि एक वृत्त पर अनंत यानी बहुत सारे स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा अनगिनत, यानी बहुत सारा, इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा। आप लोग इसको याद कर लीजिएगा कि एक वृत्त पर अनंत यानी अनगिनत रेखाएं खींची जा सकती है। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है यदि एपी का सत्रहवां पद दसवें पद से चौदह अधिक है तो सार्व अंतर होगा। हमें बताना है कि जो सत्रहवां पद दिया गया है एपी का वह दसवें पद से कितना अधिक है, चौदह अधिक है। तो हमें सार्व अंतर यानी सार्व अंतर को कहते हैं डी, एंड डी का मान ज्ञात करना है यानी सार्व अंतर का मान ज्ञात करना है। यहाँ पर दिया है सत्रहवां पद है, तो सत्रहवां पद को कैसे लिखते हैं, ए में सत्रह लिख देंगे तो यह होगा सत्रहवां पद है। और यहाँ पर दसवें पद, तो दसवें पद को कैसे लिखेंगे, ए दस लिख देंगे। तो यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे, यानी ये हो गया सत्रहवां पद, ये हो गया दसवां पद। तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि जो सत्रहवां पद है वह दसवें पद से चौदह अधिक है, यानी दसवां पद से कितना अधिक है, चौदह अधिक है, यानी अधिक मतलब क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर हम लिखते हैं बराबर, यानी जो सत्रहवां पद है वह दसवें पद से कितना अधिक हो गया, चौदह अधिक हो गया। तो इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ पर है ए सत्रह, तो ए सत्रह कैसे लिखेंगे, ए प्लस ए, तो सत्रह पद है तो इससे एक कम कर देंगे, सोलह लिख देंगे, इसके साथ डी लगा देंगे। यही हमारा एनवा पद का सूत्र होता है, इज इक्वल टू यहाँ पर है ए दस, तो ए दस को फिर कैसे लिखेंगे, ए लिखेंगे और यहाँ पर है दस, यानी इससे एक कम कर देंगे तो नौ लिख देंगे, उसके साथ डी लगा देंगे और इधर बचा है चौदह तो चौदह लिख देंगे। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मान निकालना है डी का, तो सभी डी वालों को हम इधर लेकर चले आते हैं। इधर है सोलह डी तो सोलह डी लिख देते हैं और यहाँ पर है नाइन डी, यानी उधर है प्लस में तो इधर है क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस में नाइन डी, क्योंकि इक्वल किस पर आएगा तो चिन्ह चेंज हो जाएगा, तो यह प्लस में तो ये जाएगा माइनस में इज इक्वल टू इधर है ए तो लिखते हैं ए प्लस नाइन डी तो उधर चला गया है, इधर बचता है प्लस चौदह तो प्लस चौदह, और इस ए को इक्वल उस पर ले जाएंगे तो यह भी है प्लस में, तो यह हो जाएगा किस चीज़ में, माइनस में हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे, यानी यहाँ पर हो जाएगा सोलह में से नौ को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा कितना, सेवन डी हो जाएगा इज इक्वल टू यहाँ पर ए प्लस में है और यह ए माइनस में है, तो ए कट जाएगा तो जीरो हो जाएगा और इधर बचता है चौदह, यहाँ पर चौदह लिख देंगे। तो यहाँ से हम सात से चौदह काट देंगे तो इधर कितने बार में कट जाएगा, यह कट जाएगा डी बार में, तो इधर बच गया क्या, इधर बच गया डी और इधर बच गया कितना, टू बच गया, यानी ये हो गया डी का मान हो गया टू, यानी सारे का मान कितना हो गया, टू हो गया, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा दो। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सभी क्वेश्चन प्रश्न समझ में आ गया होगा। इसमें अगला प्रश्न है, बराह बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई होगी। हमें बताना है कि बराह मतलब बाहर के बिंदु से कोई भी वृत्त पर अगर स्पर्श रेखा खींचते हैं तो उसकी लंबाई क्या होगी। तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, उसकी लंबाई समान होती है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा। बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई क्या होती है, समान होती है। तो आइए हम अगले प्रश्न को देखते हैं। इसमें अगला प्रश्न है, यदि किसी वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल समान हो तो वृत्त की त्रिज्या होगी। हमें बताना है कि यदि किसी वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल समान यानी बराबर हो तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी, यानी त्रिज्या को लिखते हैं आर, यानी आर का मान क्या होगा यदि उसका क्षेत्रफल और परिधि बराबर हो। तो हम जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, यानी जो क्षेत्रफल है वह बराबर है किसके, वृत्त की परिधि के। वृत्त की परिधि क्या होता है, टू पाई आर. तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इस पाई से यह पाई तो कट जाएगा और यहाँ पर है दो आर दिया है और यहाँ पर एक आर है, यानी एक आर से एक आर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर है दो आर एक आर बच जाएगा क्योंकि एक आर से एक आर को कैंसिल कर दिया है।
तो इज इक्वल टू इधर कितना बच जाएगा, इधर बच रहा है सिर्फ टू, क्योंकि यह आर है इसमें से एक आर से कैंसिल हो गया है, यानी इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए दो इकाई। तो उम्मीद करता हूं कि आपको यह क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। फ्रेंड यह हमारा लास्ट प्रश्न था। तो फ्रेंड आप लोग इस तरह के वीडियो को देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि इस प्रकार का जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो हम एक और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तो thanks for watching this video.